नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ, आज ही के दिन लिस्टिंग हुआ एक नया कंपनी के बारे में। तो इस कंपनी का जब ipo आया था, मैं इसके ऊपर अलग से आपको वीडियो बना के दिया था। तो आज इसके ऊपर फिर से आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ, क्योंकि ipo जिस, जितने सारे दोस्तों को नहीं मिला तो उसके लिए लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के ऊपर क्या राय होने वाला है उसी के बारे में बात करूँगा। तो वीडियो को पूरा देखना, बहुत कुछ डिटेल्स में यहाँ पे बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। देखिए, कंपनी का जो नाम है वो है एच HP Adhesives लिमिटेड। तो HP Adhesives लिमिटेड जो है, इस कंपनी के ऊपर मैं डिटेल्स में वीडियो बनाऊंगा, मतलब मैं आपको बताया था। तो आज मैं डिटेल्स में वीडियो बनाऊंगा क्योंकि आ, इसका ipo का लिस्टिंग आज के दिन हुआ था और ज़बरदस्त यहाँ पे ipo लिस्टिंग हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आज के दिन का जो चार्ट पैटर्न है, यहाँ पे आ, करीबन करीबन 330 मतलब करीबन 20% प्रीमियम देखकर मार्केट में लिस्टिंग हुआ है। तो ज़बरदस्त एक उछाल देखने को मिला और ज़बरदस्त एक प्रॉफिट देखने को मिला। तो इस कंपनी के ऊपर आप स्टडी कर स्टडी करिए, क्योंकि इस कंपनी का बिजनेस मॉडल ख़राब नहीं है, अच्छा खासा बिजनेस मॉडल है। साथ ही साथ आप इसका कॉम्पिटिटर देखेंगे तो आपको पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़ देखने को मिलेगा। अगर पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़ बहुत बढ़िया कंपनी है और एक लार्ज कैप और एक दिग्गज कंपनी है। तो इस कंपनी के ऊपर आप स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि एक छोटा-मोटा कंपनी है, मगर इस कंपनी का परफॉर्मेंस उतना ख़राब भी नहीं है। कंपनी का परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इस कंपनी के ऊपर आज बात करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखते जाइए। तो HP Adhesives जो है, इसका बिजनेस मॉडल क्या है, सबसे पहले उसको आपको दिखा दूँ। बहुत सारे दोस्तों ने ipo का डिटेल्स नहीं देखा होगा, तो आप इन्वेस्ट करने वाले हैं तो इसके ऊपर डिटेल्स में यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए सोलवेंट सीमेंट जो है, सोलवेंट सीमेंट मतलब एडहेसिव का जो सोलवेंट सीमेंट क्या काम करते हैं, एक्चुअली जितने सारे पाइप्स है, जितने सारे जॉइंट पैनल को जॉइंट करने के लिए जो सीमेंट लगते हैं वो भी इस कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ फे, फेविकॉल जैसे ग्लू गम, मतलब ग्लू जैसा, यहाँ पे देखिए व्हाइट ग्लू जो पिडिलाइट इंडस्ट्रीज जो आप जानते हैं फेविकॉल बनाते हैं, उसी तरीके से ग्लू भी इस कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए प्लम्बिंग एक्सेसरीज, मतलब जितने सारे प्लम्बिंग के एक्सेसरीज लगते हैं वो भी इस कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ ई आर पी, यहाँ पे देखिए मैनहोल कवर, मतलब जितने सारे रोड में मैनहोल होते हैं उसी का कवर भी इस कंपनी बनाते हैं। तो साथ ही साथ यहाँ पे देखिए कॉन्टैक्ट अभी सब भी बनाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए सिलिकॉन सेलमेंट भी यहाँ पे बनाते हैं। तो बहुत सारे प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी काम करते हैं, तो इसीलिए इस कंपनी के ऊपर आपको फोकस होना चाहिए। क्योंकि देखिए कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है और कंपनी जिस फील्ड में काम कर रहे हैं, मुझे लगता है कंपनी ऑब्वियसली फ्यूचर में आपको अच्छा खासा ग्रोथ देने वाला है। क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल ऑब्वियसली एक एक ऐसा सेक्टर है जिस सेक्टर को हाँ, हर कोई टाइम पे ज़रूरत ज़रूर पड़ेगा। क्योंकि देखिए पिडिलाइट आप जानते हैं, पिडिलाइट इंडस्ट्रीज़ जो फेविकॉल बनाते हैं, फेविकॉल हर कोई टाइम में आपको ज़रूर लगेगा ही लगेगा, किसी भी टाइम में आपको ज़रूर उसका ज़रूरत होगा। उसी तरीके से इस कंपनी भी, इस कंपनी का प्रोडक्ट भी उसी तरीके से कुछ है। जो मैनहोल का प्रोडक्ट है वो भी, एंड जो ग्लू गम है, मतलब जो गाम है, उसके ऊपर भी कंपनी का प्रोडक्ट यहाँ पे बनते हैं। तो ये था कंपनी का डिटेल्स, आप खुद भी जाकर वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और डिटेल्स भी देख सकते हैं। और कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी का जो एक्चुअली आज के दिन जो लिस्टिंग हुआ एक ज़बरदस्त प्रॉफिट आपको दिया, क्योंकि कंपनी का जो प्राइस बैंड था, मतलब प्राइस रेंज था बाइंग का, वो 262 से 274 था और आज के दिन का जो लिस्टिंग गेन है वो करीबन 330 यहाँ पे टोटल लिस्टिंग गेन है। तो ओवरऑल बात करूँ दोनों ही यहाँ पे ज़बरदस्त यहाँ पे 20% से ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट देकर कंपनी आज के दिन लिस्टिंग हुआ है। तो अच्छा खासा एक लिस्टिंग गेन देखने को मिला और इस कंपनी के ऊपर आपको ज़रूर फोकस होना चाहिए, क्योंकि इस कंपनी का परफॉर्मेंस अभी आपको मैं दिखा देता हूँ। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन एक छोटा मोटा एक small cap type micro cap type company है, 470 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और कंपनी का जो शेयर्स है 1.42 करोड़ का, कंपनी का पी रेशियो 46 मतलब ठीक ठाक लेवल में देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ कंपनी का जो कर्जा है वो 42 करोड़ का कर्जा है, कंपनी के पास कर्जा भी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ कंपनी के ईपीएस देखिए सात रुपया ईपीएस अर्निंग पर शेयर भी है। कंपनी के पास अवेलेबल कैश है 83 लाख। कंपनी का आ, बाकी जो डिटेल्स है वो भी आपके सामने यहाँ पे दिखा रहा हूँ। यहाँ पे कंपनी जिस फील्ड में काम करते हैं, जिस फील्ड में काम कर रहे हैं उस फील्ड में आप देख सकते हैं पिडिलाइट इंडस्ट्रीज है, आरती इंडस्ट्रीज, मतलब एक केमिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं कंपनी, मान के चलिए, क्योंकि पिडिलाइट भी एक केमिकल इंडस्ट्रीज है। देखिए केमिकल का मतलब बहुत सारे होते हैं, तो केमिकल मतलब सिर्फ फर्टिलाइज़र में और काम कर रहे ये मतलब नहीं है। केमिकल सेक्टर आप एशियन पेंट को भी केमिकल सेक्टर से बिलोंग कर सकते हैं, मतलब केमिकल सेक्टर बोल सकते हैं। साथ ही साथ पिडिलाइट इंडस्ट्रीज भी एक केमिकल सेक्टर है, तो इसी तरीके से इस कंपनी भी एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं। कंपनी का सेल्स ग्रोथ अच्छा खासा है 39%, कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी 312%, कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी 132%, कंपनी का return of capital employed 34%। तो ओवरऑल सारे के सारे चीज़ यहाँ पे डेटा पॉजिटिव में देखने को मिल रहा है। तो इस कंपनी के ऊपर इसीलिए मैं आपको स्टडी करने के लिए ज़रूर बता रहा हूँ, क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा खासा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हाँ, कंपनी के पास कर्जा भी है मानता हूँ, मगर कंपनी का देखिए profit growth less net profit वो भी आपको देखना चाहिए। कंपनी करीबन करीबन 2020 में करीबन फोर करीबन फोर करोड़ का लॉस किया था।
अभी 2021 में करीबन 10 करोड़ से भी ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पे कंपनी किया है। तो ओवरऑल सारे के सारे डेटा यहाँ पे पॉजिटिव आपको देखने को मिलेगा। हाँ, कंपनी के कर्जा भी आप देखेंगे तो करीबन 8.55 करोड़ का कर्जा है। ऑब्वियसली पिछले आ, सालों में 0.78 करोड़ का कर्जा था, अभी वो कर्जा बढ़ के 8.55 करोड़ बन चुके हैं। तो ओवरऑल सारे के सारे पैरामीटर कुछ पॉजिटिविटी कुछ नेगेटिविटी लेकर चल रहा है। मगर इस कंपनी में एक चीज़ मुझे अच्छा जो पॉजिटिविटी लगता है वो है केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं। साथ ही साथ कंपनी का परफॉर्मेंस उतना ख़राब भी नहीं है और साथ ही साथ कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करते हैं उस कंपनी उस सेक्टर का प्रोडक्ट हमेशा आपको म, आ, मतलब हमेशा आपको चाहिए चाहिए होते हैं। तो इस टाइप कंपनी के ऊपर आप निवेश करने के लिए सोच सकते हैं। मगर एक चीज़ मैं यहाँ पे ज़रूर कहूँगा, आप इस टाइप कंपनी में निवेश कर करना चाहते हैं तो ज़रूर इस कंपनी के ऊपर जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आने वाला है उस क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आपको आपको देखना होगा, तब उसके बाद आप निवेश करिए, उससे पहले निवेश मत करिए तो आपको बहुत तकलीफ हो सकता है। क्योंकि देखिए क्वार्टर थ्री का रिजल्ट जब आएंगे तो कंपैरिजन टू पिछले सालों का जो रिजल्ट था उसको भी आपको देखने को मिलेगा और पिछले क्वार्टर का जो रिजल्ट था वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो दोनों ही रिजल्ट देखने के बाद आप डिसीजन ले पाएंगे कि आपको कितना इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए। तो सारे के सारे डेटा यहाँ पे मैं आपको दिखा चुका हूँ। आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर भी करना और जल्दबाजी मत करके इस टाइप कंपनी में निवेश मत कर लेना। थोड़ा सा वेट करिए, थोड़ा सा होल्ड करिए, कंपनी का रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। तो मिलते हैं इसी तरीके से नया स्टॉक के न्यूज़ लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।